धनिए की आवक बढ़ने से कीमतों में भारी तेजी की संभावना हुई कम। दरअसल राजस्थान और गुजरात के प्रमुख इलाकों में अगेती बिजाई वाले धनिए की कटाई तैयारी आरंभ हो चुकी है और मंडियों में इसके नए माल की आवक बढ़ने लगी है। दूसरी ओर इसका कारोबार और उठाव कमजोर चल रहा है। व्यापार जानकारों के अनुसार आगामी सप्ताहों के दौरान इसकी सप्लाई और उपलब्धता नियमित रूप से बढ़ती जाएगी, इसलिए निकट भविष्य में इसकी कीमतों में भारी तेजी आने की संभावना फिलहाल नहीं है। वहीं घरेलू बाजारों में मांग सामान्य और या फिर कुछ कमजोर भी देखने को मिली है और केवल निर्यात प्रदर्शन की वजह से ही इसके दामों में स्थिरता या यूं कह सकते हैं कि मजबूती बनी हुई है। राजस्थान के रामगंज मंडी में न केवल नया धनिया आ रहा है, बल्कि इसकी मात्रा भी अधिकतर रूप से बढ़ती जा रही है। इस मंडी में औसतन पाँच से पाँच हज़ार से पचपन सौ बोरी धनिए की दैनिक आवक देखने को मिल रही है और इसके साथ अगर भाव की बात की जाए तो भाव में भी कोई बहुत ज़्यादा उठाव नहीं है और पुराने धनिए की आवक 1500 से 2000 बोरी देखने को मिल रही है। दरअसल धनिए का बिजाई क्षेत्र इस बार मध्य प्रदेश में कुछ बढ़ने और गुजरात में काफ़ी घटने और राजस्थान में पिछले साल के बराबर रहने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। कहीं कहीं फसलों को प्राकृतिक आपदाओं से थोड़ा बहुत नुकसान होने की भी आशंका है। गुजरात से धनिए का उत्पादन क्षेत्र पिछले साल के दो लाख बाईस हजार हेक्टेयर से तैंतालीस फीसदी घटकर इस बार एक लाख सत्ताईस हजार हेक्टेयर पर सिमट गया है। कमजोर भाव को देखते हुए मध्य प्रदेश और राजस्थान के उत्पादक धनिया की बिक्री करने में ज्यादा जल्दबाजी नहीं दिखा रहे, इसलिए वहां इसकी आवक सीमित हो रही है। सभी मंडियों में नए धनिए की सप्लाई अभी आरंभ भी नहीं हुई है। वहीं धनिए का भाव रामगंज मंडी में अट्ठावन सौ से चौसठ सौ रुपये प्रति क्विंटल के बीच देखने को मिल रहा है। खाड़ी क्षेत्र के मुस्लिम बहुत देशों में रमजान के लिए धनिए की मांग मजबूत बनी हुई थी। बारां मंडी में भी कीमतें स्थिरता के साथ कारोबार करती दिखाई दी। वहीं अगर दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली में इसका दाम अठहत्तर सौ से आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया है। धनिए का निर्यात प्रदर्शन इस बार शानदार रहा। पिछले साल की समान अवधि के मुकाबले चालू वित्त वर्ष के आरंभिक आठ महीनों में यानी अप्रैल से नवंबर 2024 के दौरान धनिए का निर्यात 28,405 टन से उछलकर इक्यासी हज़ार छियालीस टन पर पहुंच गया, जिससे इसकी निर्यात इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिली और आय तीन सौ नवासी करोड़ से बढ़कर छह सौ पिचासी करोड़ रुपए तक पहुंच गई। इसके बाद भी बेहतर निर्यात की सूचनाएं आ रही हैं, जिसके चलते भावों में बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं तेजी थमती हुई दिखाई दे सकती है। Bureau report, market times TV.